स्वागत आपका दोस्तों सभी का इस न्यू वीडियो में कैसे हो सभी लग दोस्तों आई होप खुश होंगे आप आपकी हेल्थ अच्छी होगी बात हम इस वीडियो में करने जा रहे हैं स्टूडंस की जो लोग स्पेशली जर्मन में स्टडि करने के लिए आна चाहते हैं आ रहे हैं उनकी बात होगी आज आपको बता हुँ दोस्तों एक बार की योरॉप में सब कुछ ठीक हो रहा है अविज्टिक विल ओपन सूrez जोब लोगों को वापस मिल रहे हैं तो आप study करने के लिए जा रहे हैं हर student का एक सपना होता कि वो foreign country में जाए and study कर रहे हैं and वो भी अगर आपको stipendium मिल जाए इसे अच्छा क्या हो सकता है लेकिन फिर भी आप foreign country में जा रहे हैं study करते हैं पार्ट टाइम जोप में भी आपको करना पड़े हैं तो difficult हो जाता है खाना पीना रहना सैना जोबे मुश्किल हो जाता है आप समय रहे हैं इसी वज़ा से बहुत सारे लोग काफी लोग चाहते हैं कि उनका partner wife husband जो है जहां study करती हैं जिस country में चमने की बात हो रही है तो वो हमारे साथ चल जाए जहां फिर आपको जहां आकर फिर आपको फिर आप उनको बुला लें अपनी country में जहां study कर रहे हैं तो question यही है कि possible है के नहीं सीरीज बात है possible है आप study कर रहे है as a student अपने life partner को अपनी wife husband बुला सकते हैं जब तक आप study करते हैं लेकिन उसकी भी बहुत सारी conditions है requirements है तो मैं आपको इस वीडियो में बताना तो वीडियो को पूरा देखना skip मत करना so अब थर्ड country से यहां आ रहे हैं जर्मनी में आपको क्या चाहिए एक पैरण्ट्स अपको बुलाना चाहते हैं उसको भी बारे है उनके बारे में तो requirements क्या है conditions क्या है main जो होता है requirements होती है main सबसे पहले बात आती है financial resources जो होते हैं आपके पास होना चाहिए ठीक है, financial resources जो है, cover होना चाहिए, सब रहें से हैं, express expenses of living, अपने लिए भी और आपके family, parents, ठीक है, wife के लिए, अपने partner के लिए, husband हो जाए, wife हो, ठीक है, means, आपको जरुमेंट, government ये चाहती है, कि public front जो होता है, जर्मनी के लोगों के लिए, वो आप use ना करेंट, पेंट, उस पर ना हो, ये जर्मन government चाहती है, ठीक है, ये important है, financial resources आपके पास होने चाहिए, living place, जो होती है, आपको देनी पड़ेगी, दिखानी पड़ेगी, ये living place, जहाँ अपने partner को रखना है, वो आपको दिखाना पड़ेगा, प्रूफ, है ना, marriage certificate, देखो, marriage certificate, अगर अप apply कर रहे हैं, है ना, उसके साथ ही जोड़ेगा, marriage certificate, ताकि बाद में कोई problem ना हो, ठीक है, 18 years old, आपका partner जो है, 18 साल, age उसकी होनी चाहिए, ओके, नेक्स्ट, ये मुझे, बात बहुती अच्छी नहीं लग रहे है, यार, जर्मन लेंग्विज, A1, लेवल जो होता है, जर्मन लेंग्विज का, A1, आपके partner को, चाहिए, means, उसको German course जो होता है, अगर आपका partner इंडिया में है, उसको course करना पड़ेगा, and, certificate, उसका मिलता है, वो, जब वो वीजा अपलाई करेगा, करेगी, आप में उनको दिखाना पड़ेगा, कि ये बंडे ने, course जो होता है, German का, हासिल किया है, उसके पास certificate है, प्रूफ करना पड़ेगा, आपको, so next, documents, जो होते हैं, आपको चाहिए, वीजा अपलाई, करना पड़ेगा, आपको, obviously, appointment लीजिए, interview आपकी होगी, आपको interview देनी पड़ेगी, क्यों आप जा रहे हैं, किस के पास जा रहे हैं, रहना कहां है आपने, study आपका husband, wife कहां कर रहे हैं, कर रही है, उसके पहले आपने पूरे documents, जो है, एकठे करने हैं, carefully, interview है ना, जो, आपको पहले बता दो, interview जो थोड़ा lightly मत ली आप, जो government है ना, बंदे को फसा देती है, तो be careful, okay, marriage certificate मैंने उपको पहले ही बता दिया, यह आपकी तरफ से है, जिसने वीजा लगाना है ना, आपकी wife, आपका husband, जिसने वीजा लगाना है, जादा फिर together ला सकते हैं, जा फिर, अब यहां आकर Germany में, अपनी wife को बुला सकत है, husband को, marriage certificate, आपने साथ चोड़ना है, passport, valid होना चाहिए, toich आ गया, toich test, course जो होता है, certificate के साथ, level, फिर में बता दो, A1, level जो होता है, वो आपको चाहिए, birth certificate, photo चाहिए, आपको दो या, तीन या, चार, आपको एक list मिलेगी, वो पस सभी document जो होता है, लिखे होंगे, German resident proof, जहाँ पर आप जा रहे हैं, उसका होता है, उसको कहते है, milde settle, okay, फिर आपको चाहिए, cover letter, rent, contract जो होता है, copy उसकी चाहिए, जहाँ आपका husband रह रह रहा है, okay, my wife, health insurance, health insurance आपको चाहिए, जब आप travel करते हैं, वो अलग होती है, travel insurance, health insurance, वो आपको देनी पड़ेंगी, ओके, यह सभी है, डोकुमेंट से मैं बताया रहे हैं, आपने, यह आपके husband को भी देने पड़ेंगे, सभी, copy होती है, उसको साथ में जोड़ देना, ठीक है, so, application fee कितनी होती है, estimate लगा लो, 75 euro, हो सकता है, I think, पहले तो 75 थे, तो ऐसे बात, ऐसे, एक काम करना, 100 euro साथ ले जाओ, that will be enough, I think, फिर आपने क्या करना है, पूरे जो सभी जो डोकुमेंट्स है, आपने कठे किये हैं, एक कोपी कर लो, पूरे डोकुमेंट की, ठीक है, तो यह बहुने बताते हैं, दोकुमेंट्स फोट्वाओस, फ्रॉम जर्मनी जहां करता है, इंवाइट लेटर, जो होता है, यूनिवर्सिटी से, वो आपको चाहिए, डोकुमेंट्स जाद आया, मेभी हो सकता है, आपको सम डोकुमेंट्स ट्रांसलेट करना पड़े, एंड वेरिफाइ करना पड़े, इंजर्मन लेंगवेज, ठीक है, सम डोकुमेंट्स, यह तो फिर एक्स्टा कोस्ट आपको देने पड़ेंगी, ट्रांसलेट करने के लिए, ओके, नेक्स्ट, लास्ट है यह, पॉइंट, टाइम कितना लगएगा, विजम के लिए, डिपेंट ओन कैंडिडेट्स, कितने हैं, डिपेंट ओन अबैसी, ठीक है, कंडिशन, जो आज कल चल रही है, उसके हिसाब से, एक यह तीन, मन्थ हो सकता है कि लग जाए, ठीक है, ठीक है लगा, तो चैनल को सब्सक्राइब करना हूँ, बी साइफ, मिलता हूँ, फिर नेक्स्ट वीडियो में, बाबाए,